हलो मेरा नाम मुहम्मद अश्रफ है ये मेरा मोबाइल है ये मेरा लाप्टॉप है और ये पिन है दोस्तों क्या आपने कोई ऐसा चीज देखा है इसका कोई नाम ना हो दुनिया में हर वो चीज चाहे वो परसन हो चाहे वो प्लेस हो चाहे वो कोई भी ऐसा चीज हो थिंग्स हो हर चीज का अपना एक नाम होता है और उसी नाम को हम नाउन बोलते हैं ग्रामार में हम उसी को नाउन बोलते हैं तो आज हम नाउन पढ़ने वाले हैं अगर अब भी तक आपने हमारे चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकन प्रेस करना मत भूलियेगा ताके आपको हमारे सारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए तो चलिए शुरू करते हैं नाउन सबसे पहले हम डिफिनेशन लेंगे वाट इस डिफिनेशन अफ नाउन वाट इस नाउन नाउन इस दे नेम ऑफ पर सन प्रेस और तिंग याद रखेगा जब मैं पर सन के बारे में बात कर रहा हूं तो इसमें और लिविंग तिंग आ जा जैसे हमारा दिल्ली, मुंबई और तिंग्स तो हर चीज का जो नाम होता है उसी को हम नाउन बोलते हैं नाउन इस दे नेम ऑफ पर सन प्लेस तिंग्स चलिए कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं हमारा पहला एग्जाम्पल पर सन के लिए अनाबिया पर सन कैट डॉग इंडिया, न्यू यॉक यह हमारे प्लेस हो गए अब ज़र तिंग्स की बात कर लें तिंग्स में क्याता है हमारा लैप्टॉप, मोबाइल, पैन, पैंसिल, कोई भी चीज जो आपके आसपास से सबका एक नाम होता है और हम उसी को कहते हैं नाउन समझ गए ठीक हैं आईए अब हम टाइपस आफ नाउन पढ़ते हैं दोस्तों टाइपस आफ नाउन देखिएगा तो जनरली लोग इसको पांच कैटेगरी में बाटते हैं प्रॉपर, नाउन, कॉम, नाउन, क्लेक्टिव, नाउन, मेटेरियल, नाउन, एबस्टेक नाउन, हम यहाँ पर इसको दो क काउंट कर सकते हैं हर वो नाउन जिसे हम काउंट कर सकते हैं वो हमारा काउंटेबल नाउन हो गया और जिसे हम काउंट नहीं कर सकते हैं वो हमारा हो गया अनकाउंटेबल नाउन, बहुत एक्जामपल सिंपल ले लेते हैं जिसे कैट, कैट को हम काउंट कर सकते हैं, मोबा pen pencil सब हमनों count कर सकते हैं but water क्या हम water count कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं और देखिए हमारा कोई metal count कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं तो यह हमारा classification countable noun और uncountable noun है अब countable noun में हमारा तीन टाइप आता है proper noun, common noun and collective noun और हमारा uncountable noun में दो टाइप आता है material noun and abstract noun ठीक है हमनों one by one सब पढ़ते हैं सबसे पहले शुरू करते हैं proper noun से proper noun क्या है? proper noun is the name of a proper person, place or thing यहाँ पर हम लोग किसी specific के बारे में बात कर रहे हैं जैसे अगर मैं अपने इस laptop की बात करूँ तो यह मेरा laptop है laptop बहुत सारे laptop हो सकते हैं यह common है बट अगर मैं specific apple की बात करूँ तो यह हमारा proper है ठीक है? यह हमारा proper noun हो गया वैसे ही जितने भी नाम name होता जैसे मेरा नाम है अश्रफ आपका नाम होगा किसी का नाम राम है किसी का नाम श्याम है दुनिया में जितने भी लोगों का particular नाम होता है वो हमेशा क्या होता है? प्रॉपर होता है क्योंकि उसके जैसा कोई डुप्लिकेट नहीं होता है तो हमारा जितना भी नाम हो गया किसी परसन का वो हमारा क्या है प्रॉपर नाउन है जो प्लेसे के नाम हो गया जैसे दिल्ली दिल्ली दुनिया में और कोई दिल्ली है क्या? नहीं है तो जितने places हो गये, पूने हो गये, आपका Byrlin हो गया, दुनिया में कोई दूसरा Byrlin है, क्या नहीं, एक ही है, तो जो specific है, उसको हम बोलते हैं, proper noun, अब things की बात कर लें, things में हमारा ताजमहल, ताजमहल दूसरा है क्या, नहीं, तो जो proper ताजमहल की बात कर या फिर things में हमा और रा क्या हो गया प्रापर हो गया थीक है तो ये प्रापर नऊन हो गया जिसमें हम नोग specific की बात करते हैं अब हम आते हैं common कामन नंून में क्षिए प्रापर समझने के लिए बहुत जरूरी था अपने प्रापर समझा अब वहम क्षिनेfires कौमन क्या है देखें मेरा नाम है अश्रफ आपका नाम है राम किसी और का नाम है मान दीजिए एहमद तो अश्रफ राम और एहमद इन तीनों में कौमन क्या है इन तीनों में कौमन ये है कि ये तीनों क्या है बॉय ये तीनों बॉय है तो हमारा बॉय जो है अब कौमन हो गय वह हमारा common noun हो गया अब देखिए हम तीन प्रॉपर नाउन लेते हैं सीता गीता और अनाबिया यह तीन नाम हो गये अब इन तीनों में common क्या है इन तीनों में common यह है कि तीनों girls हैं तो girl हमारा हो गया common noun चलिए चीजों की बात कर लें दिल्ली मुंबई और पूने अब दिल् इन तीनों में common क्या है इन तीनों में common है कि यह तीनों city है ठीक है तो city हमारा हो गया common noun अब monuments की बात कर लें हमने बताया था ताज महल proper noun था कुतुब मिनार proper noun है तो देखिए ताज महल कुतुब मिनार दोनों proper है पर इन दोनों में common क्या है इन दोनों में common यह है कि यह दोन इसने वाली बात यह है कि इन दोनों को हम count कर सकते हैं इसलिए यह countable noun में आता है तीसरा देखे collective noun what is collective noun collective noun is the collection of person place or things अब देखे collection of person अगर तीन चार दो यह दो से ज्यादा लोग है हम उसको क्या बोलते है people right people देखे बहुत लोग people बोलते है दोस्तों people नहीं बोलना है हमें सारे word को correct pronunciate करना है people crowd okay उसके बाद देखिए आप galaxy what is galaxy group of stars is a galaxy okay library library books group of books तो वैसे बहुत सारे चीजे जो group से बनता है बहुत सारे चीजों को मिला कर बनता है वो हमारा collective noun होता है जैसे country अब country क्या है बहुत सारे states को मिलकर एक country बनता है ना तो वो हमारा collective noun हो गया ठीक है दोस्तों यह हमारा collective noun अब आते हैं material noun what is material noun? material noun is the name of material or substance कोई भी चीज जो natural हो उसे हम material noun बोलते है जैसे या फिर जिससे कोई चीज बनता हो जैसे bottle bottle किससे बना है? plastic से, plastic हमारा material noun हो गया ornament किससे बना है? gold से, ornament, gold से तो gold हमारा क्या हो गया? gold हमारा material noun हो गया उसके बाद देखिए, paper या cloth कपड़ा ये t-shirt किससे बना हमारा? t-shirt बना हमारे cloth से, तो cloth क्या हो गया हमारा material noun हो गया तो हर वो चीज जो जिससे कोई चीज बने उसे हम बोलते है material और जो चीज बन जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम पर common noun बोलते हैं तो है हमारा material हो गया और अच्छा एक बात है कि यह जो भी material noun है इसको हम लोग count नहीं कर सकते हैं अब बताई है अगर मैं बोलू gold जड़ा तीन गोल्ड देना possible है क्या? नहीं है जड़ा चार प्लास्टिक देना नहीं हम जितने material noun होता है उसको हम लोग count नहीं कर सकते हैं इसलिए हमारा uncountable noun में आता है material noun अच्छा uncountable noun में एक और noun होता है that is abstract noun जिसमें abstract noun means क्या होता है? a noun denoting idea quality or state जैसे honesty अब honesty को हम लोग feel कर सकते हैं just feel कर सकते हैं देख सकते हैं क्या नहीं तो abstract noun वैसे ही noun होता है इसको हम देख नहीं सकते हैं सुनने ही सकते हैं sense नहीं कर सकते हैं इमानदारी honesty हो गया right? anger, गुस्सा, happiness यह सारे चीज़े जो हमारे abstract noun में आता हैं और एक चीज और कि हम abstract noun को count नहीं कर सकते हैं तो हमारा abstract noun और हमारा material noun यह दोनों हमारा uncountable noun में आता हैं और बागी जमने countable पढ़ा पढ़ा तो दोस्तों हमारा यह था आज का noun जिसमें बहुत सारे examples लिए आगे हम और देखेंगे कि यह जो हमारा noun है इसमें singular और plural क्या होगा next video हमारा singular noun और plural noun पे ही बनेगा तो आज का हमारा वीडियो एतना ही था practice करते रहिए कुछ examples आपको description box में दिया गया है उसको solve किजे that's all for the day have a great day